हमारे चैनल SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो लास्ट तक सारे रेसिपी को देखेंगे तभी आपको समझ आएगा। सिंपल है परंतु बहुत ही स्वादिष्ट है। बरसात का सीज़न है और इसमें भुट्टे का कबाब बनाकर खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए अंदर तक के क्रिस्पी है, एक बार ज़रूर बनाइए। तो पूरी रेसिपी को देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. तो भुट्टे को मैं इस तरह से गोल काट ली हूँ। काटने के बाद कुकर में दो सीटी तक उबालूँगी। इसमें थोड़ा सा नमक डाली हूँ, चुटकी भर। बस एक दो सीटी में ही ये अच्छे तरीक़े से अंदर तक पक जाता है। देखिए ये उबल चुका है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह से ढक्कन बंद करके दो सीटी लगा देना है। ये देखिए उबल चुका है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और यूनिक है। एक बार ऐसा बना के ज़रूर खाइएगा। तो बहुत ही स्वादिष्ट है। इसके पहले भी हमने भुट्टे का पकौड़ा बनाना बताए थे, तो आप उस रेसिपी को भी देखिए। हमारे शॉर्ट वीडियो में भी है और लॉन्ग वीडियो में भी है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। एकदम अंदर से पक गया है। इसमें नमक है स्वादानुसार, पहले भी नमक डाला है तो कम डालिएगा। और लाल मिर्च है और धनिया पाउडर है, कुटी हुई काली मिर्च, और ये अरारोट है, कॉर्नफ्लोर। अगर नहीं है तो आप चावल आटा भी डाल सकते हैं। और सबको अच्छी तरीके से मिला लेना है। हाथों से मिला लीजिएगा, हाथ से अच्छे से बनता है, चम्मच से उतने अच्छे से नहीं बनता है। इस तरह से उछाल के और मिला लेंगे। तो तीन चम्मच ही मैं अरारोट मिलाई हूँ, तीन से चार चम्मच। और ये बेसन है, ये चार चम्मच बेसन है। इस तरह से सबको एक साथ मिला लेना है। और ये धनिया पत्ती, प्याज कटी हुई, इसे भी मिला देना अच्छे तरीक़े से। आधा कटोरी से कम पानी है, थोड़ा सा ही पानी डालना है। और अगर लगता है कि गीला हो गया तो थोड़ी सी बेसन और मिला सकते हैं। चम्मच से मिलता है तो ठीक है, नहीं तो हाथ से अच्छे तरीके से मिला लीजिए। देखिए इस तरह से पूरा ऊपर नीचे तक मिला लेंगे। गाढ़ा होना चाहिए घोल। मैं थोड़ी सी और बेसन मिलाऊंगी, दो चम्मच।
तो ये उबला हुआ भुट्टा है। ये देखिए इस तरह से गाढ़ा होना चाहिए, अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। सभी भुट्टे में कटे हुए गोल शेप में काटी हूँ। आप चाहे तो इसको बीच से काट सकते हैं, लंबे में काट सकते हैं, पर इसे मैं गोल गोल काटी हूँ। बहुत ही टेस्टी लगता है। अब तेल गरम हो जाए अच्छे से, थोड़ा हाई फ्लेम में रखना। ये देखिए, अब उसको एक एक करके डालते जाना है। तेल गरम हो चुका है, देखिए एक एक करके डालिएगा। बिल्कुल भुट्टा फूटता नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर तेज़ आंच एकदम तेज़ लगता है तो थोड़ा कम कर देना, मीडियम, पर तेज़ आंच में ही सेकना, एकदम क्रिस्पी लगेगा, अंदर तक सेक भी जाता है और क्रिस्पी भी लगता है। पहले अच्छा हाई, फिर मीडियम में रखना है आँच, एक एक करके डालना है। तो ये अभी भुट्टे का सीज़न है, बरसात का मौसम है, चटपटा खाने का मन हो तो इस तरह से बना कर खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। भुट्टा खाने का भी मज़ा आता है। और साथ में हरी चटनी, टमाटर चटनी, टमाटर सॉस या चाय कॉफ़ी के साथ बनाकर खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये भुट्टे का अंदर तक सिक गया है, अंदर तक भी उसका रस चला जाता है। नमक, मिर्च, चाट पाउडर सब डाल के बनाना है इसमें। मसाला आप जितना मर्जी है डाल सकते हैं, आपके पसंद के ऊपर है। तो देखिए ऐसे क्रिस्पी सेक लेना है, सुनहरा होते तक के, गोल्डन ब्राउन। हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। देखिए कितना अच्छा से सीख चुका है। ये देखिए फिर से मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से बचे हुए को भी मैं पूरा बना लूँगी। तो केवल एक ही भुट्टे का बना रही हूँ, भुट्टे के साइज़ के हिसाब से 10 से 15 पीस कबाब बन गया है। तो बहुत आसान रेसिपी है, बस इतना ध्यान रखना है कि भुट्टे को काट के उसको उबाल लेना है दो सीटी तक, और स्वादानुसार नमक, मिर्च, मसाला सब डाल लेना है। चटपटा खाना है तो और मिर्च डाल लीजिएगा। देखिए मध्यम आंच में सेक लेना है। ये बचे हुए किनारे के जो भी थे उसको भी मैं तल ली हूँ। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, क्रिस्पी है। अभी आपको बताएंगे हम कि किस तरह से अंदर तक सीख गया है।
और हरी मिर्च के साथ खा के देखिए कितना अच्छा लगता है। एकदम चटपटा भुट्टे का कबाब तैयार हो गया है। अंदर तक पूरा सिक गया है। दिखने में भी बहुत सुंदर दिख रहा है। खाने में भी बहुत टेस्टी है। अब इसको साइड से ही खा के देखिएगा तो पूरा जो भुट्टा है वो भी मुँह में आएगा और वो चबाने में बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए कितना एक एक दाना दिख रहा है। जो अंदर का भुट्टा है उसको पूरे अच्छे तरीक़ा से खा लेना है, वही बाहर निकलेगा। मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ तो बहुत ही टेस्टी है और यूनिक है। तो इस तरह से बनाकर खाइए। देखिए अंदर तक के पक गया है और इसको चबा के खाने में बहुत अच्छा लगता है। देखिए खा के दिखा रही हूँ कि इस तरह से अंदर का उसका दिखता है, शेषा बोलते हैं जिसको, बाहर का खाने के बाद। और इस तरह से वो पूरा निकल जाता है और अंदर का भी पूरा खिला जाता है। ये पूरा रस से भरा हुआ था। आप चाहे तो इसको अच्छे से चूस भी कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी है, आनंद लेके खाइए। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। चटनी से खाइए, चाहे चाय में, कॉफ़ी में। Thank you so much.